दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे न्यूमारती सुजुकी अरटिया के भीकसई वाले वेरियंट के बारे में तो दोस्तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस काड़ी में आपको कौन कौन से स्पेसिफिकेशन्स देखने को मिलते हैं जिसमें हिगर पावर की बात करें तो 16cipe की पावर 6000RPM पर वहीं एगर टॉर्क की बात करें तो 136NM का टॉर्क 4400RPM पर आपको इसमें देखने को मिलता है इसके अलावा इस काड़ी में आपको 7-seater की seating capacity देखने को मिलती है और 5-speed का इसमें आपको manual transmission देखने को मिलता है वहीं अगर बात की जाए इस काड़ी के bootie space की तो इसमें आपको 209 liter का bootie space देखने को मिलेगा और fuel tank इसमें आपको 45 liter का मिलता है वहीं ये गाड़ी जो है तो साड़े 20 km पत लीटर का mileage petrol में देती है अब दोस्तों अगर आप इस काड़ी को लेते हैं अगर UP के कानपूर city से तो इस काड़ी की 100 room price होगी 9,78,000 रुपए जिसमें आपका RTO charge इसी 100 room price में चुड़ जाएगा 78,240 रुपए वहीं अगर आप इस काड़ी का insurance करवाते हैं तो उसका जोड़ेगा 47,749 रुपए इस काड़ी को किसी अधर city से खरीदेंगे तो इस काड़ी की price थोड़ी का में ज्यादा हो सकती है तो आप नीचे comment में जरू लिखिएगा कि आप इस काड़ी को किस city से खरीदना चाहते हैं अगर आप इस काड़ी का finance करवाते हैं तो इसमें मैं आपको 2 finance प्लान बताऊंगा सबसे पहले हम बात करेंगे इस काड़ी के 6 साल यानिकी बातर महिनों का अगर आप इस काड़ी का finance अगर करवाते हैं तो इसमें अगर आप कम से कम डाउन पेमेंट दो लाग एक साथ जार रुपई तक अगर करेंगे तो इसमें आपका इंटरस्ट रेट 9.8% लगाने पर आपका लोन अमांट 8,43 जार रुपई का बनेगा और इसमें आपकी हर महिने की 21 बनेगी 15,534 रुपई की हर महिने की और इसमें आपको टोटल अमांट पे करना होगा 11,18,000 रुपई लेकिन वहीं पर अगर आप इस काड़ी का फाइनेंस करवाएंगे गर 5 सालों के लिए तो इसमें भीकर आप इतना ही सेम डाउन पेमेंट 2,61,000 रुपई तक अगर करेंगे तो इसमें आपका इंटरस्ट रेट 9.8% लगाने पर आपका लोन अमांट 8,43,000 रुपई का बनेगा और इसमें आपके हर महीने की किस्त बनेगी 17,830 रुपई की हर महीने की और इसमें आपको टोटल अमांट पे करना होगा 10,70,000 रुपई तो दोस्तो यही थे न्यू मार्ती सुजुकी अरटिया के भीक सई वाले वेरियंट के न्यू प्राइस और उसके फाइनेंस डिटेल तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसी लिए कमेंट में जरूर बताईएगा और इसी तरह की वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब किचेगा धन्यवाद